नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल ICT Academy में आप लोग का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आप लोग से बात करेंगे, अगर आप National Scholarship पोर्टल में अपना scholarship अप्लाई किए हैं और उस scholarship का स्टेटस को जब आप चेक कर रहे हैं तो अगर payment file rejected by agency show कर रहा है, क्योंकि आज बहुत सारा स्टूडेंट कमेंट करके बताया कि सर मेरा कुछ दिन पहले यहाँ पर under processing with agency show कर रहा था और अभी payment file rejected by agency show कर रहा है, तो अभी हमको पेमेंट मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा। तो आज इसी टॉपिक पे बात करूंगा, payment file rejected by agency हो जाने के बाद स्टूडेंट को क्या करना चाहिए जिसके बाद उसको पेमेंट मिलता है या फिर नहीं मिलता, इस टॉपिक में आज डिटेल्स में बात करूंगा। तो अगर आपका payment file rejected by agency show कर रहा तो वीडियो को कंप्लीट देखिए, आपका कंप्लीट सोल्यूशन निकल जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर न्यू है, सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि कोई भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँगा scholarship अपडेट रिलेटेड तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इस चैनल पर आपको हमेशा scholarship और एजुकेशनल रिलेटेड वीडियो मिलेगा। तो अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मैं पहले एक स्टूडेंट अपना स्टूडेंट का एप्लीकेशन को ट्रैक करके दिखाऊंगा, उसका भी payment file rejected by agency हो गया था। उसके बाद क्या करना रहता कि उसको पेमेंट मिला। तो ऐसा बहुत सारा स्टूडेंट का एग्जांपल मेरे पास है। तो अभी मैं एक स्टूडेंट का आपको आपके सामने चेक करके दिखाता हूँ उसका क्या शो कर रहा है, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर वीडियो को शुरू करते हैं। तो आप लोग अपना पेमेंट का स्टेटस, जो भी यहाँ पर पेमेंट का स्टेटस को कहाँ से ट्रैक करते हैं, तो मैं अपना आप लोग को प्रोसेस बताऊंगा। आप लोग को अलग से प्रोसेस भी मालूम हो सकता है, लेकिन मैं अपना प्रोसेस इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये जो वेबसाइट रोजगार डॉट ऑनलाइन, इसी वेबसाइट के थ्रू हम आप लोग को बताएंगे कि आप लोग पेमेंट का स्टेटस को बहुत ही आसानी से अपना एप्लीकेशन नंबर और अकाउंट नंबर से चेक कर सकते हैं, क्योंकि ये वेबसाइट हम खुद बनाए हैं। तो अगर आप इसी वेबसाइट से चेक करेंगे तो जैसे कि मैं आप लोग को वीडियो बना के आप लोग का हेल्प करता हूँ, वैसे रोजगार डॉट ऑनलाइन वेबसाइट को आप ज़्यादातर विजिट करके मेरा भी कुछ हेल्प कर सकते हैं, क्योंकि देख सकते हैं इस वेबसाइट को हम ही हम ही मॉडिफाई करते हैं। ये वेबसाइट है रोजगार डॉट ऑनलाइन, इसमें सिर्फ scholarship रिलेटेड आपको अपडेट्स मिल जाएगा। तो आपको अपना पेमेंट का स्टेटस को कहाँ से चेक करना है, NSP National Scholarship का, तो यहाँ पर आपको रोजगार डॉट ऑनलाइन में आना है, थ्री डॉट में आना है और scholarship और National Scholarship में चले जाना है। आप लोग को अलग दूसरा भी प्रोसेस मालूम हो सकता है, लेकिन मैं आप लोग को बताऊं कि आप लोग यहीं से चेक करेंगे, ताकि आप लोग जब अपना scholarship का स्टेटस चेक कर ही रहे हैं तो थोड़ा मेरा भी काम कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं थ्री डॉट में जाके NSP Scholarship में National Scholarship में जाएंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको सामने एक पोस्ट यहाँ पर ओपन होगा, how to check NSP scholarship status. यहाँ से हम एक स्टूडेंट का भी एप्लीकेशन को ट्रैक करके दिखाऊंगा। उसके बाद आप लोग को बताऊंगा कि payment file rejected by agency हो जाने के बाद आप लोग को क्या करना रहता है। तो यहाँ पर मैं एक स्टूडेंट का यहाँ पर शो करता हूँ, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एक स्टूडेंट, ये स्टूडेंट का है, तो इसका हम एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पर ले लिया। अब यहाँ पर इस कैप्चा को यहाँ पर फिल कर रहे हैं, ठीक है। इस कैप्चा को फिल करने के बाद यहाँ पर इसको सर्च करते हैं। जैसे ही हम यहाँ पर इसको सर्च करेंगे तो आप देख सकते हैं इस स्टूडेंट का, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस स्टूडेंट का एक बार payment file rejected by agency हो गया था, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं payment file rejected by agency हो गया था। उसके बाद फिर यहाँ पर देख सकते हो वही अमाउंट पेमेंट सक्सेस हुआ। ये सेशन उन्नीस बीस स्टूडेंट का है, जो कि मेरे ही स्टूडेंट है, झारखंड से है, तो इसका भी payment file rejected by agency हो गया था। ऐसा सारा बहुत सारा ऐसा स्टूडेंट है जिसका payment file rejected by agency हो गया था। उसके बाद फिर आपका क्या होता है, जब payment file rejected by agency हो जाता तो आपको लगभग महीना भर टाइम रहता, महीना भर आपको हो जाने के बाद ऑटोमेटिकली फिर अंडर प्रोसेसिंग विथ मिनिस्ट्री हो जाएगा, फिर आपका under processing with bank for payment हो जाएगा, फिर आपका ऑटोमेटिकली आपका अकाउंट में पेमेंट क्रेडिट हो जाएगा, ठीक है। उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। अगर payment file rejected by agency हो जाता तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको सिर्फ ध्यान रखना है कि आपका अकाउंट जैसे ओपन रहे, आपका अकाउंट जैसे ब्लॉक नहीं रहे, ताकि कभी भी पेमेंट अगर रिलीज करें तो पेमेंट फेल्ड ना हो, इस बात का ध्यान रखेंगे। और पेमेंट फाइल अगर रिजेक्टेड अभी आपका शो कर रहा, आप सिर्फ वेट कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ दिन के बाद, एक महीना दो महीना के बाद अंडर प्रोसेसिंग विथ मिनिस्ट्री जाएगा, फिर बैंक के पास जाएगा, फिर आपका अकाउंट में क्रेडिट हो जाएगा। आशा करूँगा इस वीडियो से आपका सारा प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकल गया। तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, फ्रेंड को शेयर कर दीजिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर ही लीजिए ऑनलाइन scholarship रिलेटेड वीडियो हमेशा पाने के लिए। चलिए मिलते हैं आप दूसरे वीडियो पे।